नमस्कार, दूरदर्शन उत्तराखण्ड के खास कार्यक्रम रोजगार समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ विश्वबंधु पांडे। कार्यक्रम रोजगार समाचार में हम बात करेंगे विभिन्न रोजगार विज्ञप्तियों के बारे में। तो चलिए बात करते हैं पहली विज्ञप्ति के बारे में। चिकित्सा विभाग उत्तराखण्ड द्वारा स्टाफ नर्स के 1238 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता BSc nursing, diploma in GNM रखी गई है। आवेदक की आयु सीमा 21 से 42 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 11 जनवरी 2021 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट upter.in पर विजिट कर सकते हैं। अगली विज्ञप्ति जारी की है इंटेलिजेंस ब्यूरो द्वारा असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर के 2000 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता स्नातक रखी गई है। आवेदक की आयु सीमा 18 से 27 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 9 जनवरी 2021 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website mha.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड द्वारा ट्रेनी इंजीनियर के एक पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता बीई, बीटेक, एमबीए रखी गई है। आवेदक की आयु सीमा अधिकतम 28 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 26 दिसंबर 2020 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट bel-india.in पर विजिट कर सकते हैं। एम्स ऋषिकेश द्वारा professor, associate professor, assistant professor के 77 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता एमबीबीएस, एमडी, एमएस रखी गई है। आवेदक की आयु सीमा अधिकतम अट्ठावन साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 31 जनवरी 2021 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website AIIMS Rishikesh dot edu dot in पर विजिट कर सकते हैं। उत्तराखण्ड मेट्रो रेल काॅर्पोरेशन द्वारा विभिन्न पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता पद अनुसार दी गई है। आवेदक की आयु सीमा अधिकतम अट्ठावन साल निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 14 जनवरी 2021 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ukmrc.org पर विजिट कर सकते हैं।
अगली विज्ञप्ति जारी की है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर द्वारा ट्रेनी और टेक्नीशियन के 160 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता बीएससी, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग दी गई है। आवेदक की आयु सीमा 18 से 25 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 31 जनवरी 2021 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website barc.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड द्वारा असिस्टेंट कमांडेंट के 25 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता स्नातक रखी गई है। आवेदक की आयु सीमा 20 से 24 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 27 दिसंबर 2020 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website join Indian coast guard dot G O V dot in पर लॉगिन कर सकते हैं। बेसिल द्वारा विभिन्न पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसमें कुल पद हैं 727, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता है हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और स्नातक। आवेदक की आयु सीमा 18 से 30 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 26 दिसंबर 2020 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट बेसिल डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। भारतीय वायुसेना द्वारा कमीशन्ड ऑफिसर के 235 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता बीटेक और बीई रखी गई है। आवेदक की आयु सीमा 20 से 26 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 31 दिसंबर 2020 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website F cat dot C D A C dot in पर विजिट कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय द्वारा सहायक समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी, प्रतिवेदक के 87 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता इंटरमीडिएट, स्नातक के साथ कंप्यूटर ज्ञान का होना अनिवार्य रखा गया है। आवेदक की आयु सीमा 21 से 42 साल तक निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 7 जनवरी 2021 है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website U P legis assembly dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं।
आप हमारे साथ सोशल मीडिया द्वारा भी जुड़ सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है दूरदर्शन उत्तराखंड। यूट्यूब पर भी आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल है DD UTTARAKHAND. ट्विटर द्वारा भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है DD UTTARAKHAND. रोज़गार समाचार में मेरे साथ इतना ही। आपसे फिर होगी मुलाकात कार्यक्रम के अगले अंक में। नमस्कार।